हेलो गाइस, जय हिंद, नमस्कार। मेरा नाम है अमनदीप और आप सब देख रहे हैं Indian tech advice YouTube channel. Guys, आज की वीडियो में हम अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने वाले हैं Digitek का प्रोफेशनल DV tripod, जिसका मॉडल नंबर है DTR-520BH, और इस ट्राइपॉड के बारे में पूरी बात करने वाले हैं। तो गाइस, सबसे पहले मैं बता दूं, ये ट्राइपॉड मैंने बाई किया है फ्लिपकार्ट से और मुझे 3 दिन के अंदर रिसीव हो गया है। इससे पहले मैं जो भी ट्राइपॉड यूज करे हैं वो सारे चीप क्वालिटी के यूज करे हैं, जैसा कि आप देख रहे होंगे मेरी पुरानी वीडियोज़ में। इस बार मैंने थोड़ा सा budget tripod लिया है और वैसे तो मैंने इसके पूरे रिव्यूज़ वगैरह पढ़े, लोग बोल रहे हैं कि अच्छा बजट टू ट्राइपॉड है, लेकिन मैंने मेरे जो बजट है उससे बहुत ज़्यादा आगे निकल कर इस ट्राइपॉड को ख़रीदा है और मैंने इसे 5650 रुपये के आसपास में बाई किया है। तो बाई लिंक मैं नीचे आपको दे दूंगा। बाकी ये ट्राइपॉड मुझे बहुत ही पसंद आया है, क्योंकि इस ट्राइपॉड की मैं अगर आपको बताऊं तो मैंने पूरे रिव्यूज़ पढ़े हैं लोगों के यूट्यूब पे और मतलब वीडियोस देखी हैं, रिव्यूज़ वेबसाइट से पढ़े और उसके बाद में मैंने इस ट्राइपॉड को मंगाया। अब इस ट्राइपॉड की बात करें तो इसमें बहुत सारे फीचर्स आते हैं, बॉल हेड है, लेग है और बहुत सारे फंक्शंस हैं जो कि इस प्राइस वैल्यू में आपको मेरे को नहीं लगता किसी और ट्राइपॉड और या फिर और कोई सिमिलर मॉडल में आपको मिलेंगे। ठीक है, तो पूरी जानकारी इस ट्राइपॉड के बारे में देने वाला हूँ, पूरी अनबॉक्सिंग करके पूरा रिव्यू दूंगा, एक एक फीचर के बारे में आपको बताऊंगा। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिए और उसके बाद में अपना एक कमेंट ड्रॉप करके जाना, अपनी राय ड्रॉप करके जाना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी या फिर आपको इसके बारे में कोई कन्फ्यूजन हो तो वो सवाल पूछना। ठीक है, तो चलो करते हैं स्टार्ट अनबॉक्सिंग और उसके बाद में पूरा रिव्यू बताता हूँ विद फीचर्स।
चलिए गाइस, फिर करते हैं इसको अनबॉक्स और देखते हैं कि हमारे को क्या कुछ मिलता है इसके अंदर Digitek के DTR-520 tripod को, और इसकी पैकिंग को पूरा अनक्लोज कर लेते हैं और फिर देखते हैं इसके अंदर हमारे को क्या कुछ मिलता है। तो आप इसकी पैकिंग देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी की हुई थी। और ये Digitek का DTR tripod का आप बॉक्स देख सकते हैं, आपको सारे फीचर्स इसके ऊपर पहले से ही मेंशन मिल जाएंगे। ठीक है, येलो और ब्लैक बॉक्स के अंदर आपको ये मिलता है, आप देख सकते हैं। तो चलो इसको करते हैं हम ओपन और फिर देखते हैं कि इसके अंदर हमारे को क्या क्या मिलता है। ठीक है, तो हम इसको जैसे ही ओपन करते हैं तो इसके अंदर हमारे को सबसे पहले देखने को मिलता है कैरी बैग। और अगर कैरी बैग की अगर आप वो देखें तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी के अंदर बना हुआ है, ट्रैवल फ्रेंडली है, बिल्कुल आराम से आप कहीं भी ट्रैवल कर सकते हैं इसके साथ में। और छोटा साइज़ में, कम्पैक्ट साइज़ में ये है, ये भी एक अच्छी चीज़ है। तो इसको चलिए ओपन करते हैं। तो इसके अंदर आप देख सकते हैं हमारे को ट्राइपॉड देखने को मिलता है।
बात करें ट्राइपॉड के बेसिक स्पेसिफिकेशंस की, तो अगर मैक्सिमम लोड की बात करें तो आप 7 kg के आसपास इसमें रख सकते हैं। उसके अलावा अगर वेट की बात करें तो ट्राइपॉड का वेट है 1440 ग्राम और अगर मैक्सिमम हाइट की बात करें तो 6.5 फीट तक आप इसे ले जा सकते हैं।
वहीं मिनिमम हाइट की बात करें तो 320 mm तक है। वहीं अगर हेड की बात करें तो इसके अंदर आपको बॉल हेड देखने को मिलता है। इसके बारे में मैं आगे आपके वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। वहीं अगर सेक्शंस की बात करें तो इसके अंदर आपको 4 सेक्शंस मिलते हैं, 3 सेक्शंस लेग में मिलते हैं और आपको 1 सेक्शन आपको ऊपर हेड में देखने को मिलता है। तो अभी बात करते हैं Digitek के DTR-520 tripod के फीचर्स के बारे में। तो नंबर 1 पे हम बात करते हैं बॉल हेड के बारे में। तो बॉल हेड की बात करें तो ये आपको प्रोफेशनल ट्राइपॉड में देखने को मिलता है और ये हमारे को Digitek के DTR-520 BH में भी देखने को मिलता है। बॉल हेड की मदद से आप अलग अलग प्रकार के कुछ इस प्रकार से यूज करके मोशंस क्रिएट कर सकते हैं और सिनेमेटिक शॉट्स ले सकते हैं। इस ट्राइपॉड में आपको 360 रोटेशनल हेड मिलता है, जिसकी मदद से आप ट्राइपॉड को 360 रोटेट कर सकते हैं क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज आसानी से। इसमें आपको एंगल रिंग मिलता है, जिसकी मदद से आप आसानी से समझ सकते हैं कि आप कितना रोटेट कर रहे हैं। 0 to 90 degree, 90 to 180, 180 to 40 degree और 240 टू 360 डिग्री की रिंग्स आपको देखने को मिलती हैं, जिससे आप आसानी से अपने ट्राइपॉड को रोटेट कर सकते हैं और समझ सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं ओवरहेड शॉट्स की। तो इस ट्राइपॉड के अंदर आपको एक अच्छा फीचर मिलता है ट्राइपॉड के जो है ओवरहेड शॉट्स लेने के लिए। इस ट्राइपॉड के अंदर आप कैमरा या फ़ोन को जो है वर्टिकली यूज कर सकते हैं, टेबल टॉप टाइप में यूज कर सकते हैं और इसके अंदर आप अपना कैमरा या फिर फ़ोन लगाकर जो है टेबल टॉप या फिर ओवरहेड शॉट्स ले सकते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं वीडियो में। और इससे का आप उपयोग कर सकते हैं टेबल टॉप अनबॉक्सिंग में या फिर टेक चैनल्स पर कुकिंग शॉर्ट्स में, ड्राइंग ट्यूटोरियल बनाने के लिए। और पर्सनली अगर मेरी बात करूं तो मैंने इस ट्राइपॉड को सिर्फ इसीलिए ख़रीदा है ताकि मैं अनबॉक्सिंग वीडियो भी इसकी मदद से आसानी से बना पाऊँ। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि ट्राइपॉड को monopod में कैसे चेंज करें। तो ये बहुत ही आसान है। monopod देखिए बहुत ही कम वेट का होता है, इसलिए इसको आप इजी टू कैरी है और ब्लॉगिंग और फोटोग्राफी के लिए बहुत ही उपयोगी होता है। और इस ट्राइपॉड को हम monopod में आसानी से चेंज कर सकते हैं। इसके लिए सिंपल अपने हेडर को रिमूव करना है और उसके बाद में जो डिटेचेबल लेग है उसको हमें रिमूव करना है। और इन दोनों को रिमूव करने के बाद में हमारे को एक कनेक्शन स्क्रू मिला होगा हमारी पैकिंग के साथ में। उस कनेक्शन स्क्रू को जो कि आप देख पा रहे हैं वीडियो में, इसे आपको कनेक्ट करना है इन दोनों के बीच में। तो सबसे पहले हमें इसे कनेक्ट कर लेना है अपने जो हेडर है उसके साथ में। तो इस प्रकार से आपको कनेक्ट करना है। उसके बाद में हमारा जो डिटेचेबल लेग है उसके साथ में इसको टाइट कर देना है। तो आप देख सकते हैं इस प्रकार से आप इसे टाइट कर लीजिए। अब अपना जो monopod है वो बनकर हो गया है तैयार। अब आप अपनी ब्लॉगिंग, फोटोग्राफी या जो भी आप करना चाहें वो आसानी से इससे कर सकते हैं और ये आपके लिए बहुत ही उपयोगी रहने वाला है। नेक्स्ट हम बात करेंगे वर्टिकल शूट की। तो आप अपने कैमरा या फिर फ़ोन को वर्टिकली भी उपयोग कर सकते हैं इस ट्राइपॉड की मदद से। देखिए वर्टिकल जो शूट है वो आप फेसबुक, टिकटॉक, इंस्टाग्राम के लिए उपयोग कर सकते हैं और इसके लिए आपको इस ट्राइपॉड के अंदर कट मिलता है जिसकी मदद से आप अपने फ़ोन या कैमरा को आसानी से वर्टिकल उपयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि ट्राइपॉड को गिम्बल के रूप में कैसे यूज करें। तो सिंपल आपको जो अपना हेडर है ट्राइपॉड का उसे अपने बाहर निकाल लेना है और आपका गिम्बल बनकर हो गया है रेडी। अब आपको सिंपल, अगर आप एक ट्रेवलर हैं, ब्लॉगिंग करते हैं, जंगल सफारी करते हैं या माउंटिंग करते हैं, तो ये आपके लिए बहुत ही परफेक्ट चीज़ रहने वाली है। आप अपना किसी भी लो एंगल शूट या फिर आप जो भी शूटिंग करना चाहें आराम से अपने हाथ में रख सकते हैं और वो बिल्कुल लो वेट रहने वाला है। तो बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस आपका इसके साथ में रहने वाला है। नेक्स्ट फीचर इस ट्राइपॉड का है लो लेवल शूटिंग। जैसा कि मैंने आपको स्पेसिफिकेशंस में बताया था कि इसकी जो मिनिमम हाइट है वो है 320 mm और उस लेवल तक आप इसकी शूटिंग कर सकते हैं। वही मैं आपको बताने वाला हूँ लो लेवल शूटिंग के बारे में। तो इसके लिए आपको सिंपल नीचे से इस रबड़ बैंड को जो है रिमूव कर लेना है और उसके बाद में इसका कंप्लीट जो हेडर है उसे हमें ऊपर की तरफ मूव करके निकाल लेना है। अब इसे आप निकाल लीजिए और सेम इसको उल्टा करिए और नीचे से आप इसे लगा दीजिए। आपको सिंपल इसे लगाना है। आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से आपको इसके लगाना है और जितनी लो आपको करना है उस लो लेवल के ऊपर आप इसे टाइट कर दीजिए और आपकी लो लेवल वीडियोग्राफी हो गई है। और साथ में आप इसे भी ऑल्सो आप 360 रोटेट कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस आपका ये रहने वाला है अगर आप लो लेवल शूटिंग या वीडियोग्राफी करना चाहते हैं तो। नेक्स्ट फीचर इसका है रबराइज्ड लेग। इसके जो तीनों लेग्स हैं वो आपको पूरे रबड़ सरफेस के साथ में मिलते हैं, जिससे आपका जो ट्राइपॉड है वो बहुत ही अच्छा स्टेबल रहता है। ठीक है, तो एक अच्छी चीज़ मुझे इसके अंदर लगी, इसके जो लेग्स हैं वो आपके पूरे एल्यूमिनियम के बने हुए हैं और एक अच्छे मजबूत ट्राइपॉड बेस आपको यहाँ पर ये देने वाले हैं। आप आराम से इसे अपना कैमरा या मोबाइल इसके ऊपर स्टेबल रख सकते हैं। हमारा लास्ट ट्राइपॉड का जो फीचर है वो है बबल हेड। हेड के अंदर आपको यहाँ पर देखिए इस ट्राइपॉड में एक बबल हेड मिलता है, जिसकी मदद से आप अगर आपकी कोई भी सरफेस वगैरह चाहे कितनी भी टेढ़ी मेढ़ी हो तो आप उसे कंट्रोल कर सकते हैं और अपनी जो ट्राइपॉड का लेवल है उसे सिमिलर ला सकते हैं, ताकि आपकी जो वीडियोग्राफी हो वो बिल्कुल स्ट्रेट हो। तो उसके लिए आपको इस बबल का उपयोग लेना है। इसके अंदर देखिए एक बबल होगा, इस बबल को आप बिल्कुल इस सर्किल के बीच में ले आएंगे, पॉइंट आउट कर देंगे तो आपका जो ट्राइपॉड है वो बिल्कुल सीधा सरफेस में आ जाएगा।
तो गाइज़ कुल मिलाकर ये था हमारा Digitek का DTR-520 BH tripod. और इस ट्राइपॉड की अगर हाइट देखें तो अभी मैं आपको हाइट भी इसकी दिखा देता हूँ। अगर फुली हम इसको ओपन करें तो ये 6.5 फुट से ऊपर ही जाता है। आप देख सकते हैं ये कुल मिलाकर हमारा ट्राइपॉड है। अभी इस ट्राइपॉड को अगर मैं अपनी हाइट से कंपेयर करूं तो आप देख सकते हैं मेरी हाइट लगभग 6 फीट है और ये उससे आधा फीट ऊपर ही जा रहा होगा। तो गाइज़ ये ट्राइपॉड है और ट्राइपॉड बहुत ही बजट फ्रेंडली है। अगर आप ball head tripod की तरफ जाएंगे तो आराम से आपको 15-16 हज़ार रुपये खर्च होंगे, जबकि ये आपको 5.5 के आसपास में मिल जाएगा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, जाकर बाय कर लो। तो गाइज़ मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।